दोस्तों, आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ बड़े बड़े रेस्टोरेंट में मिलने वाली टैंगी मैंगो ड्रिंक। ये बहुत आसान होती है बनाने में और रेस्टोरेंट में तो बहुत ज़्यादा महंगे दामों में मिलती है, लेकिन हम इसे बनाएंगे बहुत कम दामों में और वो भी घर पर। और कितनी फ्रेश होगी घर पे बनी हुई चीज़, ये तो हम सभी जानते हैं। तो चलिए देखते हैं। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ Rashmi और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi। अब आप कहेंगे ये Aam panna है, तो हाँ Aam panna है, लेकिन ये नए ज़माने का Aam panna है। वैसे आम पन्ने की रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, मैं उसका लिंक आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी कि पहले के ज़माने में Aam panna कैसे बनता था, लेकिन अब इसको हम बना रहे हैं बहुत अलग तरीके से, एकदम अच्छे से स्टाइल में, जिसे कहते हैं मैंगो टैंगी ड्रिंक। तो ये हम बना रहे हैं मैंगो टैंगी ड्रिंक। आज के ज़माने का Aam panna भी कह सकते हैं इसको और कहते भी हैं लोग तो, लेकिन हमारी ये है मैंगो टैंगी ड्रिंक। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर हमने लिए हैं एक किलो आम। एक किलो आम में से मैंने तीन आम बचा लिए थे, बाकी सारे ये आम हैं। इनको मैंने अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद मैं इनको पील कर रही हूँ। तो किसी भी पीलर से या फिर छुरी से इसको अच्छे से पील कर लें, सारे छिलके हटा दें। और आम को हमने पहले ही धो लिया है, तो फिर हमें छीलने के बाद इनको धोने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। ये पहले से धुले हुए हैं और हमारे हाथ भी एकदम साफ़ हैं, धुले हुए हैं। तो ये देखिए आम हमारे जो थे वो छिल गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको इस तरह रफली चॉप कर लेंगे। इनके अंदर गुठली है, अगर गुठली नहीं होती तो फिर इनको ऐसे ही कट कर लेते, लेकिन ये जो गुठली है इसको फेंके नहीं, इसको सुखा लें धूप में और फिर जब मसूर की, अरहर की और मलका मसूर की दाल बनाएं तो उसमें इसका यूज़ कर लें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन में कटे हुए सारे आम ट्रांसफ़र कर लिए हैं और थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। यही कोई एक गिलास तक पानी डाला है, ये देखिए ज़्यादा पानी भी नहीं डाला। अब इसको हम उबलने रखेंगे। सबसे पहले हम इसको उबाल लेंगे। तो चलिए ये हमारे जो आम थे कच्चे वो उबल चुके हैं, बहुत अच्छे से गल गए हैं, बिल्कुल गला लेना है हमें इन्हें। और इन्हें अब हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, बिल्कुल ठंडा कर लेना है। अगर ऐसे पीसेंगे तो फिर मिक्सी का जार ना उसमें गैस बन जाएगी और वो फट भी सकता है। तो ठंडा होने के लिए मैंने इसको कुछ देर के लिए फ्रीज़र में रख दिया था, तो इसमें आइस जम गई है, तो ये हमारे लिए अच्छा है, इसमें हमें अलग से आइस डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर हमने ली है एक मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में हमने लिया है 250 ग्राम चीनी। अब इसका हम सबसे पहले पाउडर बना लेंगे। ये बहुत आसान तरीका है, चीनी ठंडे पानी में घुलती नहीं है, तो फिर ये हमने इस तरह से इसका पाउडर बना लिया है। ये देखिए, और हम आम के साथ अगर इसको पीसते तो फिर उसमें भी बर्फ़ है, तब भी चीनी हमारी नहीं घुलती। तो यहाँ पर हमने लिया है, उसी चीनी में हमने डाल लिया है एक मुट्ठी फ्रेश पुदीना और उसमें हमने जो उबले हुए आम थे वो भी ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब इसमें हम डाल लेते हैं एक स्पून वाइट वाला नमक और एक से डेढ़ स्पून हम इसमें डालेंगे काला नमक। काले नमक से बहुत अच्छी खुशबू आती है सौंधी सौंधी। और इसमें डाल लेंगे एक से डेढ़ स्पून भुना पिसा ज़ीरा, ये हमने पहले से भून कर और पीस कर रखा है।
और बस ये जो मसाले हमने डाले हैं इनको स्पून से इस तरह से मिक्स कर देंगे, नहीं तो क्या होगा, जब हम ढक्कन बंद करके मिक्सी को चर्न करेंगे तो फिर जो सारे सूखे मसाले हैं वो ढक्कन में आके चिपक जाएंगे। तो ये देखिए हमने जो सारी चीज़ें मिक्स करी थी उसका हमने ये पेस्ट बना लिया है। अब इस पेस्ट को आप आ, चाहे तो आधा भर कर रख लें, चाहे तो पूरा रख लें, और जब भी आपको पीना हो ड्रिंक तो फिर आप इसको बस ग्लास में डालें और पानी ठंडा डालें और घोलें और पी लें, बहुत मज़ेदार लगेगा। तो इसको हमने उसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है जिसमें आम उबाले थे। और यहाँ पर हमने दूसरा बर्तन लिया है बड़ा सा और उसमें हमने दो लीटर पानी ले लिया है। अब हम बना रहे हैं ड्रिंक अपनी। ये जो हमने आम, पुदीना और बाकी मसालों का पेस्ट बनाकर रखा है इसको हम पानी में डाल लेंगे। ये यहाँ पर मैं आधा यूज़ करूँगी, यानी कि ये जो मेरा सर्विंग स्पून है इससे मैं ले लेती हूँ आठ से दस स्पून। मैंने इसको पानी में डाल लिया है और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं, घोल देते हैं। और अभी इसमें थोड़े से मसाले हम और डालेंगे। ये हमने थोड़ा सा काला नमक और डाल लिया है, हाफ़ स्पून, और हाफ़ स्पून ही हमने भुना पिसा ज़ीरा और डाला है इसमें। और ये है सूखा हुआ पुदीना जिसे मैंने पहले से क्रश करके रखा हुआ है, ये भी ज़रूर डालते हैं रेस्टोरेंट वाले, तो आप भी ज़रूर डालें। एक स्पून डाल दिया है। और यहाँ पर एक नींबू का रस मैंने डाला है, नींबू के रस से इसमें टेंगी फ्लेवर आता है। और ये मैंने एक स्पून डाली है काली मिर्च पाउडर, इससे जो थो-, थोड़ा तीखा तीखापन आता है ना, गले में लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इन सब चीज़ों को डालकर हम कर देते हैं मिक्स। बहुत अच्छे से मिक्स करना है इसको, कहीं पे लम्स ना रह जाएं, क्योंकि जो हमारा, अ, मिक्सचर है वो पिसने के बाद बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गया है, तो पानी में अच्छे से मिक्स होने से थोड़ा बहुत रह जाता है, तो अच्छे से मिक्स कर लें। अब ये हमारा जो ड्रिंक था बनकर तैयार हो गया है। हमने इसको एक जार में निकाल लिया है, जग में निकाल लिया है। <laughs> और हमने यहाँ पर गिलास लिए हैं, गिलास में हमने आइस क्यूब डाले हैं और उसमें अपनी ये ड्रिंक लगा ली है। और डेकोरेशन के लिए हमने इस पर थोड़ा सा पुदीना लगा दिया है। और आइस क्यूब तभी डालें जब ग्लास में सर्व करें, नहीं तो क्या होगा, ज़्यादा आइस क्यूब डालने से ये फीका भी हो सकता है। तो दोस्तों आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी? इस रेसिपी को आपको इस गर्मियों में ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ये आपको लू लगने से भी बचाएगी और ये आपको पूरा दिन ठंडा रखेगी, तरोताज़ा रखेगी। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को मेरी ये रेसिपी मैंगो टेंगी ड्रिंक की? अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ फिर किसी ऐसी ही सिंपल सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।